Hello friends, welcome to my channel Tasty Treasure.
आज हम बनाएंगे फलाहारी नारियल की चटनी। इसे आप फलाहारी डोसा, इडली या वड़ा के साथ सर्व कर सकते हैं। बनाने में बहुत ही आसान है और बहुत ही झटपट से बनकर तैयार हो जाती है।
तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। वीडियो आपको पसंद आए इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
Vrat Wali coconut chutney बनाने के लिए मैंने एक मिक्सर जार लिया है। इसमें मैं डाल रही हूँ आधा कप ग्रेट किया हुआ Fresh Coconut. अगर आपके पास Fresh Coconut ना हो तो इसकी जगह आप ड्राई कोकोनट भी ले सकते हैं। और इसके साथ ही मैं इसमें ले रही हूँ दो टेबलस्पून रोस्ट की हुई मूंगफली दाना, आधा इंच अदरक का टुकड़ा, दो हरी मिर्च, मुट्ठी भर हरा धनिया और वन फोर्थ कप दही और आधा छोटा चम्मच या स्वाद के अनुसार सेंधा नमक और थोड़ा पानी डालकर हम इसे पीस लेंगे। और ये देखिए हमारी चटनी तैयार है। और अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। और अब हम इसके लिए एक तड़का तैयार कर लेते हैं। तड़के के लिए मैंने एक तड़का पैन में एक टेबलस्पून घी को गर्म कर लिया है। और अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा। जब जीरा तड़क जाए तो हम इसमें आठ दस करी पत्ता भी ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स, अगर आप व्रत में लाल मिर्च भी खाते हैं तो आप एक साबुत लाल मिर्च भी इसमें ऐड कर सकते हैं। और अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे चटनी के ऊपर डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी चटनी बनकर तैयार है।
इसे आप फलाहारी डोसा, इडली या वड़ा के साथ सर्व कर सकते हैं। आप भी इसी तरह से ये फलाहारी coconut chutney अपने घर पर ज़रूर बनाएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने व्यूज़ मेरे साथ शेयर करें।